नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ouhs के अंडर आपका जो bpt का कोर्स स्ट्रक्चर है उसके रिलेटेड जितने सारे डाउट्स है हम उसको आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपने इन दोनों मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे हैं Exams के रिलेटेड, जैसे कि आपका एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा रहेगा। तो दोस्तों, इससे पहले मैंने जो सब वीडियो बनाया था वो था उत्कल यूनिवर्सिटी के अंडर में, ठीक है। हमारा SVNIRTAR जाता था उत्कल यूनिवर्सिटी के अंडर में, तो वो जो पहले के जो पुराने वीडियोस हैं वो भी हेल्पफुल हैं अभी भी, फिर भी आ, हमारे जो अभी नए चेंजेस आए हैं उसको हम एड्रेस करने वाले हैं इस वीडियो में, क्योंकि हमें पता है कि 2023-24 से ये जो नया एकेडमिक बैच है आ, वो सब एडमिशन किया है किसके अंडर, ouhs के अंडर, ठीक है। ouhs के अंडर एडमिशन किए हैं। तो उत्कल यूनिवर्सिटी का रूल रेगुलेशन अलग था, ouhs का जो रूल रेगुलेशन है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, रूल एंड रेगुलेशंस। जैसे कि आप बोल सकते हैं आपका Exam pattern में क्या चेंजेस आया है, आपका कोर्स स्ट्रक्चर में क्या चेंजेस आया है, उसके बाद दोस्तों आ, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं, क्या क्या नया न्यू चीज़ें, न्यू चेंजेस क्या आए हैं, आपका जो मार्क्स मिलता है, मतलब फिफ्टी मार्क्स का या हंड्रेड मार्क्स का जो एग्ज़ाम होता है, theory यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम होते हैं, उसका स्ट्रक्चर क्या रहेगा, क्वेश्चन का स्ट्रक्चर कैसा रहेगा, एंड आपका eligibility क्या रहेगा, eligibility क्या रहेगा आपका, eligibility मतलब आ, आपको एग्ज़ाम देने के लिए आपका क्या क्या ज़रूरत है, जैसे कि बच्चे पूछ रहे थे Attendance कितना होना चाहिए, तो उन तमाम चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं एक बाई एक। आ, तो बिना किसी टाइम वेस्ट के चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो दोस्तों, हमारा पहला है ouhs का फर्स्ट सेमेस्टर। और दोस्तों ouhs जिनको पता नहीं है मैं बोल देता हूँ, ये odishauniversityofhealthsciences है। इसके अंडर बहुत सारे कॉलेजेस आते हैं, जैसे कि आपका हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट SVNIRTAR हो गया, then आपका हो गया आ, जितना कॉलेजेस, जितना प्राइवेट कॉलेजेस हैं उड़ीसा में, जैसे कि आपसमारी हो गया, आपका IHS हो गया, आपका नीम्स हो गया, आपका हाईटेक हो गया, प्रतिभा देवी हो गया, जितने सारे वो सब आते हैं वो उन, आपका ouhs में अंडर आते हैं। एंड ये उनके लिए हेल्पफुल होगा। जो दूसरे बच्चे हैं जैसे कि आपका ए आई पेज यूनिवर्सिटी वो तो अलग है, ड्रीम्स यूनिवर्सिटी वो अलग है, तो उनका स्ट्रक्चर अलग रहेगा। ये वीडियो उनके लिए हेल्पफुल होगा जो ouhs के अंडर में आते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली हमारे सब्सक्राइबर्स जो हैं जैसे कि SVNIRTAR के बच्चे, उनके लिए तो ये हेल्पफुल होगा ही होगा, तो आप ज़रूर इसको लास्ट तक देखिए। एंड जो भी ouhs के अंडर में अभी स्टडी कर रहे हैं दो हज़ार तेईस चौबीस एकेडमिक ईयर से, उनके लिए ये हेल्पफुल होगा। तो ये सब मैं जो आपको बताने वाला हूँ ये आपका आता है two thousand twenty three BPT regulation के अंडर।
ठीक है। एंड जिनको physiotherapy के रिलेटेड कुछ भी नहीं पता है आ, उनके लिए भी थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ। तो दोस्तों bpt का मतलब है बैचलर ऑफ physiotherapy. आपको bpt में एडमिशन के लिए आपका होना चाहिए plus two science with physics, chemistry, biology with fifty percent aggregate. And तो आपका अगर वो है तो आप bpt के लिए आप, आप अप्लाई कर सकते हैं। आप अगर आप SVNIRTAR में जाना चाहते हैं तो सीईटी के थ्रू आप जा सकते हैं, या फिर अभी तक हमारे यहाँ पे कोई जैसे कि नीट अलाउ नीट के थ्रू नहीं गया है अब तक, हम डायरेक्ट आप एडमिशन कर सकते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में। और आपका डीएमईटी के थ्रू, काउंसलिंग के थ्रू भी आप एडमिशन कर सकते हैं, या फिर आपको अगर डायरेक्ट फिजियोथेरेपी कॉलेजेस को जाते हैं तो मैनेजमेंट कोटा के अंडर आपको एडमिशन मिल सकता है। तो दोस्तों bpt में आ, मैंने पहले बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, जैसे कि सिलेबस क्या है, सब्जेक्ट्स क्या हैं, बुक्स क्या है। आप आप चैनल पे जाके वो सब देख सकते हैं, जैसे कि बुक लिस्ट क्या है, सेमेस्टर में क्या क्या पढ़ाया जाता है, क्या क्या होता है। मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम फर्स्ट सेमेस्टर के रिलेटेड बात करने वाले हैं, क्योंकि अभी जो एडमिशन किए हैं उनका फर्स्ट सेमेस्टर पहले होगा। एंड मैं बता देना चाहता हूँ, ये हमारा एक एकेडमिक साल में ट्वेल्व मंथ्स का होता है एकेडमिक ईयर, जिसमें आपको दो एग्ज़ाम देना पड़ता है। एक क्या होता है इवन सेमेस्टर और एक आपका होता है ऑड सेमेस्टर। तो first semester obviously odd odd में आएगा। तो ये जो कंडक्ट किया जाता है फर्स्ट सेमेस्टर आपका, पहला आपका होता है internal होता है, internal होता है। उसके बाद दोस्तों आपका होता है आ, क्या यूनिवर्सिटी का theory, then आपका यूनिवर्सिटी का practical. और दोस्तों जो internal एंड practical होता है ये आपका कॉलेज कंडक्ट कराता है, और जो theory एग्जाम होता है ये जो क्वेश्चन होता है ये ouhs के अंडर आता है। तो अभी क्या क्या चेंजेस आए हैं उसको देखते हैं। पहली बात मार्क्स से हम बाद में बात करेंगे, पहले आपका eligibility क्या होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे Attendance के बारे में भी पूछ रहे थे। आ, तो eligibility, तो eligibility का अगर बात करें हम, पहले आपका theory में आपका होना चाहिए कितना परसेंट, देन आपका practical में कितना परसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों पहले बात पहले बात आपका theory यानी कि आपका क्लासेस सेवेंटी फाइव परसेंट होना चाहिए, उससे अगर नीचे है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। देन आपका practical में एट्टी परसेंट ये होना चाहिए percent attendance. Practical means clinical, clinical posting हुआ कि या फिर आपका जो practical एग्जाम सॉरी practical आप जो होता है, मतलब जो टॉपिक पढ़ाया गया है उसका जो practical होता है उसमें आपको एट्टी परसेंट। तो दोस्तों इतना अगर आपका कोटा फिलअप होता है तो फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे फॉर्म फिलअप के लिए। फॉर्म फिलअप के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे ताकि आप यूनिवर्सिटी एग्जाम दे सकें। आ, उसके बाद दोस्तों उसके बाद दोस्तों आपका रहेगा फर्स्ट आएगा internal, internal आपका रहेगा बीस मार्क का रहेगा, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा। एंड दोस्तों internal में आपको पास करने के लिए आपको फिफ्टी परसेंट इसका चाहिए, फिफ्टी परसेंट होगा तो ही आप पास करेंगे, यानी कि टेन मार्क्स, टेन मार्क्स आपको रखना है पास के लिए internal में। और मैंने internal वीडियोस पहले बनाया हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। आ, उसमें मैंने internal का स्ट्रैटेजी बताया है एंड आपका कैसे आप internal में अच्छे मार्क किया और internal में मार्क्स क्यों ज़रूरत है उसके रिलेटेड भी मैंने उस वीडियो में बताया, तो आप वो जाके देख सकते हैं, Exam series में होगा, आप जाके देख सकते हैं चैनल पे। एंड दोस्तों ये जो आपका internal होगा मिनिमम आपका दो internal होंगे, ठीक है, मिनिमम आपका दो internal होगा मिनिमम। मैक्सिमम Subjects के वाइज हो सकता है, चार भी हो सकते हैं। एंड जो फाइनल में जाएगा आपका जो बेस्ट होगा, मतलब मतलब फॉर एग्जांपल आपके एक ट्वेंटी से आपका आ गया एटीन और एक आ गया नाइनटीन, तो इनमें से जो बेस्ट होगा वो सिलेक्ट हो जाता है। फॉर एग्जांपल ये यहाँ पे नाइनटीन सिलेक्ट हो जाएगा सबसे अच्छा मार्क। तो आपको आशा करता हूँ ये समझ में आया होगा। आपका ये जो कितना internal होगा ये डिपेंड करेगा आपके टीचर्स के क्या क्या Subjects पढ़ाते हैं वो, मतलब फॉर एग्जांपल एक्सरसाइज थेरेपी का एक internal हो सकता है, इलेक्ट्रोथेरेपी का एक internal हो सकता है, या फिर एक्सरसाइज थेरेपी के दो internal हो सकते हैं, इलेक्ट्रोथेरेपी के दो internal हो सकते हैं। अगर चार टीचर्स होंगे, चार चार Subjects पढ़ाते होंगे, फॉर एग्जांपल एक्सरसाइज थेरेपी के दो टीचर्स हैं और दो Subjects वो पढ़ा रहे हैं, तो हो सकता है वो दो करें और उनमें से एक जो एक बेस्ट होगा वो जाएगा। इलेक्ट्रोथेरेपी का मतलब ये डिपेंड करता है आपका कॉलेज के स्टाफ के ऊपर, मतलब आपको जो टीचर्स हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है वो कैसे करवाता है इंटरनल्स, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम डायरेक्ट चलते हैं फर्स्ट सेमेस्टर के Subjects के बारे में। Subjects क्या क्या हैं? Subjects में पहले आपका आएगा साइकोलॉजी। तो दोस्तों पहले जो क्या होता था कि साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी एक पेपर होता था एंड मतलब दो पेपर होते थे पचास पचास मार्क के, पर एक ही बार में हो जाता है एग्जाम, मतलब वो फर्स्ट सेमेस्टर में आ जाता था। पर इस बार क्या हुआ कि मतलब इस बार से मतलब अभी से मतलब आ, आ, मतलब जो ये जो एग्ज़ाम होने वाला है इसके ऑनवर्ड्स two thousand twenty three twenty four कहाँ गया मैंने लिखा था यहाँ पे, इन ये एकेडमिक ईयर के बाद मतलब जितने भी एकेडमिक ईयर आने वाले हैं ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव जितने भी आने वाले हैं उनका क्या होगा कि जब तक वो चेंज नहीं होता फिर से तब तक क्या होगा कि अभी आप साइकोलॉजी का पेपर देंगे पहले पहले सेमेस्टर में, तो साइकोलॉजी का पेपर आपका रहेगा। उसके बाद दोस्तों आपका रहेगा सेम जैसे कि यहाँ पे थेरापेटिक्स वन था, इसी तरह यहाँ पे रहेगा एक्सरसाइज थेरेपी, एक्सरसाइज थेरेपी वन, ठीक है। Then दोस्तों आपका तीन नंबर में रहेगा इलेक्ट्रोथेरेपी, इलेक्ट्रोथेरेपी 1। उसके बाद दोस्तों आपका रहेगा एक्सरसाइज थेरेपी का practical, practical exercise therapy 1, 5 रहेगा आपका practical इलेक्ट्रोथेरेपी, ठीक है। Then आपका ये एक नया ऐड हुआ है जो कि आपका है नॉन यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम, मतलब ये जितना है ये आपका यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम है, ये ये जितना रहे ये आपका यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम रहेगा, ठीक है, यूनिवर्सिटी। एंड अभी जो आपका आने वाला है वो रहेगा आपका नॉन यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम, जो कि आपका है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नॉन यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम, वो आपका रहेगा, वो आपका रहेगा English and communication skills, English and communication skills. तो टोटल आपका फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छः Subjects हो गए। पहला आपका हो गया साइकोलॉजी, then आपका हो गया exercise therapy 1, electrotherapy 1, practical examination of exercise therapy 1, practical electrotherapy 1, then आपका नॉन यूनिवर्सिटी एग्जाम रहेगा आपका English, English and communication skill, ये छः नंबर सब्जेक्ट हो गया। तो दोस्तों उस तो इसमें से ये सभी यूनिवर्सिटी के Exams जिसमें आपका internal रहेगा एंड theory रहेगा, practical रहेगा। ये आपका नॉन यूनिवर्सिटी एग्जाम, जैसे कि आपका theory, जैसे कि आपका internal एंड आपका practical कंडक्ट करवाता है कॉलेज, ये नॉन यूनिवर्सिटी एग्जाम भी कॉलेज के थ्रू कंडक्ट किया करा, करा जाएगा। एंड यहाँ पे तो मैं आपको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं कि यहाँ पे कितना मार्क आपको रहेगा। तो दोस्तों अभी का जो नया स्ट्रक्चर ये बनाए हैं उसमें इन्होंने सभी जगह पे internal प्लस आपका theory या फिर practical बोल सकते हैं, यूनिवर्सिटी का जो यूनिवर्सिटी क्या मार्क ऐड होगा। तो इसके तो साइकोलॉजी में आपका पहले जैसे 50 मार्क्स था वही 50 मार्क रहेगा, पर यहाँ पे internal मार्क ऐड हो जाएगा आपका 10 मार्क का, जो कि आपको कॉलेज देगा internal एग्जाम के थ्रू। Then आपका यूनिवर्सिटी का एग्जाम आपका रहेगा 40 मार्क्स, तो टोटल यहाँ पे हो गया 50 मार्क्स।
एंड दोस्तों इसमें पास करने के लिए आपको internal में पास करने के लिए आपको फाइव मार्क्स चाहिए होगा। एंड आपको theory में पास करने के लिए यहाँ पे theory पे यहाँ पे पास करने के लिए आपको यहाँ पे जैसे फाइव मार्क हो गया तो आपको चाहिए होगा और बीस मार्क, क्योंकि फिफ्टी परसेंट चाहिए होता है आपको पास करने के लिए। तो इसको पास करने के लिए आपको चाहिए होगा ट्वेंटी फाइव मार्क्स। एंड आप अगर पहले से ही दस मार्क आप internal में ला ले, ले मतलब ले आते हैं तो आपका ये हो जाएगा फिफ्टीन मार्क्स। आप अगर चालीस से अगर फिफ्टीन भी ले आते हैं तो आप पास हो जाएंगे। आ, तो आप ट्राई कीजिए चालीस से जितना मतलब ट्राई कीजिए हमेशा अच्छा मार्क्स लाने के लिए। एंड वो भी मैं बताऊंगा आपको कितना मार्क्स में क्या क्या आपको मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये आपको मैं आशा करता हूँ समझ में आया होगा। पचास में से आपको पच्चीस मार्क चाहिए पास करने के लिए, जिसमें से आपका चालीस मार्क आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम होगा जो आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के सबके साथ देंगे। उसके बाद दोस्तों internal आप जो होगा ये क्लास में बैठ के आप अपने दोस्तों के साथ देंगे, मतलब ये भी आप दोस्तों के साथ ही देंगे। पर यहाँ पे क्या होता है हमारा SVNIRTAR में BPT BOT सब मिला के देते हैं, और ये बीओटी के लिए भी ये यही सेम है क्योंकि उनका भी साइकोलॉजी रहता है। आ, पर मैंने उनका देखा नहीं है, मैंने सिर्फ ये स्पेसिफिकली ये bpt बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। पर ये स्ट्रक्चर जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलरिटी होगा बीबीटी के साथ, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक्सरसाइज थेरेपी के लिए, उसके बाद दोस्तों एक्सरसाइज थेरेपी के लिए टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स है, जिसमें से आपका internal रहेगा ट्वेंटी मार्क्स एंड आपका theory रहेगा एट्टी मार्क्स, टोटल रहेगा हंड्रेड मार्क्स। एंड यहाँ पे आपको पास करने के लिए फिफ्टी मार्क्स चाहिए होगा। तो दोस्तों आप अगर internal में बीस से बीस ले आते हैं तो आपका सिक्सटी मार्क्स चाहिए होगा आपको पास करने के लिए, सॉरी सॉरी थर्टी मार्क्स चाहिए होगा आपको पास करने के लिए आपका इसमें यूनिवर्सिटी एग्जाम पे। तो ट्राई, और internal में आप अगर दस मार्क्स से कम लेते हैं तो फेल हो जाएंगे, तो ट्राई कीजिए internal में ज़्यादा से ज़्यादा दस मार्क्स से ऊपर लाने के लिए। एंड theory में यहाँ पे पचास मार्क्स से ऊपर लाने के लिए ट्राई कीजिए, क्योंकि आपका पचास होगा तो ही, मतलब ऑल टोटल पचास होगा तो आप पास होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपका अस्सी मार्क रहेगा, ट्वेंटी मार्क्स रहेगा, तो ये टोटल रहेगा आपका हंड्रेड मार्क्स का। Then दोस्तों आपका इलेक्ट्रोथेरेपी वन, इलेक्ट्रोथेरेपी वन भी सेम है, ट्वेंटी मार्क का रहेगा आपका internal एग्जाम रहेगा एंड आपका theory एंड theory रहेगा आपका अस्सी मार्क का, एंड ये भी सेम है। प्रैक्टिकल एक्सरसाइज थेरेपी वही internal आपका बीस मार्क का रहेगा, बीस मार्क का practical होगा एंड आपका theory रहेगा एटी मार्क्स के, ए theory बोलता हूँ, practical रहेगा, मतलब practical जो internal एग्जाम होता है, एक्सटर्नल एग्जाम होता है, वो आते हैं आपको क्वेश्चन पूछते हैं, आ, कुछ टॉपिक दिए होंगे उसके रिलेटेड पूछ सकते हैं, then viva पूछते हैं, आ, बहुत सारे चीज़ें होती है आप एंड आपका जो मतलब करवा के बोलते हैं कि ये एक्सरसाइज थेरेपी रिलैक्स पॉसिबल करके दिखाओ, पी आर ई करके दिखाओ, पोजीशनिंग करके दिखाओ, स्ट्रेचिंग करके दिखाओ, ये सब मतलब आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर में जैसा होता है सब्जेक्ट्स उसके रिलेटेड वो पूछ सकते हैं। मतलब जो जो आपका सब्जेक्ट्स होगा उसके रिलेटेड आप क्वेश्चन पूछते हैं। मॉडल होगा एक, उसके ऊपर आपको करवाना है कुछ एक्सरसाइजेस। तो practical एग्जाम के बारे में भी मैंने वीडियो बनाया है शायद, आप जाके Exam series में देख सकते हैं। एंड उसके बाद इलेक्ट्रोथेरेपी में हुई, इलेक्ट्रोथेरेपी में आपका आ, बोल सकते हैं कि आपको अल्ट्रासाउंड करके दिखाइए, I F T करके दिखाइए, क्या उसके बारे में बोल सकते हैं, आ, ये कैसे काम करता है। Then वही internal पूछेगा, एक्सटर्नल पूछेगा, आपको एक टॉपिक दिए होंगे उसके बारे में आपको कुछ लिखना हो, एक पेपर देते हैं, मैंने अब सब एक्सप्लेन किया है हुआ है पहले ही। आ, अगर नहीं किया होगा बोलिएगा, मैं तो मैं कैसे होता है एग्ज़ाम्स मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूँगा। तो दोस्तों ये यहाँ पे भी यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा प्लस एटी मार्क्स का आपका practical रहेगा। लास्ट में आपका रहेगा इंग्लिश, तो टोटल फिफ्टी मार्क्स का रहेगा इनका internal. एंड इसमें पास करने के लिए आपको रहेगा ट्वेंटी फाइव मार्क्स चाहिए आपको पास करने के लिए। आप अगर पचास से जितने पच्चीस से ऊपर लाइएगा तो पास हो जाएगा। तो ये कॉलेज के हाथ में रहता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा फर्स्ट सेमेस्टर के रिलेटेड कि क्या क्या चेंजेस हैं। मोटा मोटी बोले तो फर्स्ट सेमेस्टर आपको सोशियोलॉजी नहीं रहेगा, साइकोलॉजी सिर्फ रहेगा। ये तो सेम ही होता है, थेरापेटिक्स वन, थेरापेटिक्स टू सेकंड सेमेस्टर में तो, तो थेरापेटिक्स वन का एक्सरसाइज भी इलेक्ट्रोथेरेपी ये रहता ही था, तो ये सेम है। एंड एक नया ऐड हुआ है नॉन यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन, जो कि आपका है इंग्लिश, जो कि पचास मार्क का रहेगा, जो कि ये कॉलेज कंडक्ट कराएगा। तो आप आशा करते हो आप समझ पाए होंगे। internal आपको आप सब एग्जाम में आपको फिफ्टी परसेंट लाना चाहिए पास होने के लिए। तो दोस्तों आप अगर फिफ्टी परसेंट लाते हैं तो फिफ्टी परसेंट या ज़्यादा पास होंगे सेकेंड डिवीज़न के साथ। अगर सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा लाते हैं तो फर्स्ट क्लास में पास होंगे। एंड आप अगर सेवेंटी फाइव परसेंट ऊपर रखते हैं तो फर्स्ट क्लास विद डिस्टिंक्शन में आप पास करेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आशा करता हूँ मैं आपका जो डाउट्स है वो क्लियर कर पाऊँ कर पाया हूँ। तो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। एंड इसी के साथ इस वीडियो को यहीं बंद करते हैं। जय हिंद, जय जगन्नाथ, वंदे मातरम।